नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव एडुसेट लेक्चर में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। मित्रों, जैसा कि सब जानते हैं कि Hindi Ki kaljaye Rachna है, इस श्रृंखला के अंतर्गत हमने काफ़ी सारे लेक्चर्स आप सभी के लिए आयोजित किए हैं और ये बहुत ही बड़ी सीरीज़ है, लंबी सीरीज़ है जो आने वाले महीनों में चलने वाली है और इस श्रृंखला के अंतर्गत हम विभिन्न विषयों पर बात करने वाले हैं। तो मित्रों, इस श्रृंखला के अंतर्गत आज हम बात करेंगे तुलसीदास की रचित Vinay Patrika के बारे में और इस चर्चा के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor P C Tandon. Doctor P C Tandon professor हैं दिल्ली विश्वविद्यालय के Hindi विभाग में। तो आइए इनका स्वागत करते हैं और Vinay Patrika के बारे में विस्तार से जानने की कोशिश करते हैं इन्हीं के माध्यम से। तो मैं सबसे पहले स्वागत करना चाहूँगी Dr. P. C. Tandon का। डॉक्टर टंडन, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद। नमस्कार मित्रों। कालजयी Hindi रचनाएं, इसमें इस श्रृंखला में आज हम चर्चा करेंगे तुलसीदास की बहुत ही महत्वपूर्ण और विश्वविख्यात रचना Vinay Patrika. Vinay Patrika, जैसा कि हम जानते हैं कि इस शीर्षक से ही यह बात स्पष्ट हो रही है कि यह विनय की एक पत्रिका है, यानी एक तरह का रिक्वेस्ट लेटर है। और ये Vinay Patrika तुलसीदास, जो कि एक बहुत बड़े संत भी हैं और बहुत ही प्रसिद्ध और प्रतिष्ठित कवि भी हैं और चिंतक विचारक भी हैं, समाज सुधारक भी हैं, वो अपनी अपना ये रिक्वेस्ट लेटर, अपनी ये Vinay Patrika इस पूरी सृष्टि के जो राजा हैं भगवान राम, उनके दरबार में भेजना चाहते हैं। इस रूपक को ध्यान में रखकर उन्होंने इस रचना का की का गठन किया है, इसका निर्माण किया है। और मूलतः उनके मन में एक जो प्रशासन का और समाज का मनोविज्ञान है वो बहुत ही खूबी के साथ प्रतिष्ठित है, स्थापित है और उसी का एक तरह से चित्रांकन हमें इस रचना में मिलता है। वो ये देखना चाहते हैं कि राजा के दरबार में पहुंचने के लिए या अपना पत्र पहुंचाने के लिए माध्यम क्या हो, तो जिसको हम प्रशासनिक व्यवस्था में कहते हैं थ्रू प्रॉपर चैनल, के विधिवत क्रम से वो पत्र जो है वो ऑफिस तक पहुंचना चाहिए, फिर प्रशासनिक व्यवस्था से होता हुआ वो राजा तक पहुंचना चाहिए। तो तुलसी ने ये बात देखी कि राजा राम तक ये पत्र कैसे पहुंचाया जाए, किसके माध्यम से पहुंचाया जाए और सबसे विश्वस्त पात्र कौन है जो उनके इस पत्र को, उनकी इस रिक्वेस्ट को या निवेदन आवेदन को भगवान तक पहुंचा दे और वो अपनी बात सारी उन तक स्पष्ट कर सकें।
<clears throat> तो उन्हें इसके लिए सर्वाधिक विश्वस्त पात्र लगता है, लगते हैं हनुमान, जो कि राम के बहुत निकट हैं। लेकिन पत्र पहुंचने के बाद राम से, राजा से सिफारिश भी बहुत ज़रूरी है कि कौन किसके कहने पर वो काम करेंगे, किसके कहने पर वो तुलसी की मनस्थिति को समझ पाएंगे और उनकी मदद करेंगे। हालांकि ये बात भी तुलसी ने इसमें इंगित की है, संकेत किया है कि राजा राम तो अंतर्यामी हैं, वो पूरे सृष्टि के नियामक हैं और वो सब कुछ जानते भी हैं कि ये इस तरह का पत्र उनके पास क्यों भिजवाया जा रहा है। और इसीलिए तुलसी ने उनका बड़े मनोवैज्ञानिक क्रम से मूल्यांकन और चित्रांकन करते हुए ये दिखाया भी है कि वो उस पत्र के संदर्भ में बहुत मुस्कुराते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन तुलसी ने ये जो रचना की है, इस रचना के मूल में एक जो प्रोसीजरल जो पद्धति है, जिसको हम एक विधिवत तरीके से पत्र भेजने की जो पद्धति है, उसका बड़ा रचनात्मक उपयोग किया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये है तो भक्ति परक रचना, क्योंकि तुलसी भक्त थे, राम भक्त थे, और मध्यकालीन जो पूर्व मध्यकालीन साहित्य है उसमें राम काव्य परंपरा के प्रवर्तक भक्त कवि माने जाते हैं। और उन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से जिस तरह के समन्वय की बात की है, जिस तरह के सामाजिक सद्भाव की बात की है, उसका एक संकेत भी हमें इस रचना के माध्यम से मिलता है, क्योंकि वो अपने आप को एक प्रपत्तिवादी भक्ति के माध्यम से प्रस्तुत या प्रकट करते हैं, जिसमें अनन्य भक्ति तुलसी की राम के प्रति है, अगाध भक्ति उनकी राम के प्रति है, और वो अपने समस्त दोषों को लेकर राम के पास पहुंचना चाहते हैं और ये कहना चाहते हैं कि तुमसे बड़ा, तुमसे अधिक उदार दुनिया में कोई और नहीं है, और मुझसे अधिक दोषी संसार में कोई और नहीं है। <clears throat> तो अगर मुझे अपने इन दोषों से मुक्ति चाहिए तो तुमसे ज़्यादा उदार मुक्ति देने वाला कोई और दूसरा व्यक्ति नहीं है। इसलिए वो इन सारी बातों को लेकर राम के दरबार में पहुंचते हैं और विधिवत अपनी पत्रिका को हनुमान जी के माध्यम से राम तक पहुंचाते हैं। तो ये दर्शन की बड़ी विलक्षण रचना है, जो दार्शनिकता का पुट है इसमें वह अद्भुत है, क्योंकि तुलसी एक बड़े विराट परिदृश्य के दृष्टा और दार्शनिक रहे हैं। इस इन समस्त बातों को हम इस रचना के माध्यम से जान सकते हैं। ये ये रचना एक तरह की विलक्षण रचना है Hindi साहित्य के लिए, क्योंकि इस प्रकार की दूसरी कोई रचना हमें देखने को नहीं मिलती है। <clears throat> और उस समय जब तुलसीदास जिस युग में, जिस समाज में थे, उस समाज की पूरी मनस्थिति को, परिवर्तनों को, परिस्थितियों को किस तरह से तुलसी ने देखा और उसके माध्यम से फिर उन्होंने इस रचना की तैयारी की। ये वास्तव में एक स्तुत्य रचना है, प्रशंसनीय रचना है और इसका आनंद हम विधिवत ले सकते हैं। भाषा की दृष्टि से हम देखें कि ब्रज का जैसा रचनात्मक उपयोग तुलसी ने इस रचना में किया है, ब्रज भाषा का, वह वास्तव में अद्भुत है। Awadhi भाषा पर उनका पूरा अधिकार था ही, भोजपुरी भी वो जानते थे और Sanskrit के तो प्रकांड विद्वान तुलसी थे ही। तो उस Sanskrit और ब्रज भाषा और Awadhi भाषा का कैसा रचनात्मक उपयोग किया है, इसका भी प्रमाण हमें इस रचना में मिलेगा। तो Vinay Patrika पर चर्चा हम प्रारंभ करते हैं। <clears throat> Vinay Patrika न केवल भारतीय वांग्मय या साहित्य की, अपितु संपूर्ण सांसारिक या वैश्विक साहित्य की अगर कोई आत्मपरक बेहतरीन रचना हो सकती है, कविता हो सकती है, तो वह Vinay Patrika है। Vinay Patrika भक्ति और प्रपत्ति यानी भक्ति परक प्रपत्ति का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है, ऐसा कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। और मुक्तक काव्य की दृष्टि से अगर हम मुक्तक काव्य परंपरा में Vinay Patrika की चर्चा करें तो सर्वश्रेष्ठ ग्रंथों में Vinay Patrika की बात होती है। मुक्तक हम जानते हैं कि जहाँ छंदों का परस्पर कोई आंतरिक अन्विति का संबंध नहीं होता, यानी कथात्मक कोई अन्विति नहीं होती, लेकिन हर छंद स्वतंत्र होकर भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। काव्य कला की दृष्टि से बात करें तो यह पूरे वैश्विक साहित्य की एक बड़ी गहन चिंतन परक मननशील रचना है। इसमें बहुत सारे विषयों को, समाज को, जीव को, जगत को, सृष्टि को, माया को, ऐसे तमाम पक्षों को लेकर जो चिंतन तुलसी ने किया है वो वास्तव में अद्भुत है। और तुलसी के सुदीर्घ जीवन अनुभव को, उनकी अध्ययनशीलता को, जिसकी बात वो बार बार करते हैं, नाना पुराण निगम आगम आदि, इनका जो गहन अध्ययन उनका है, उसकी एक प्रामाणिक रचना यह दिखाई देती है। अगर तुलसी की प्रौढ़ रचना या प्रौढ़तम रचना इसको कहा जाए तो शायद यह अन्यथा नहीं होगा। रामचरितमानस जो तुलसी का एक विश्व प्रसिद्ध महाकाव्य है, न केवल धार्मिक ग्रंथ है, न केवल साहित्यिक ग्रंथ है, अपितु समाज निदर्शना का भी बड़ा अद्भुत ग्रंथ है। उस रामचरितमानस के बाद अगर तुलसी की कोई सर्वश्रेष्ठ या उत्कृष्ट रचना हम देखना चाहें तो वह Vinay Patrika है।
आकार में और विराटता में, महानता में, इनमें अगर हम देखें तो शायद भारत में और विश्व में इस तरह की दूसरी रचना नहीं मिलती। इसलिए अनुपम रचना है, अतुलनीय रचना है। ऐसे गहन चिंतन और गहन कलात्मक सूझबूझ का संगम इस रचना में हमें मिलता है। वास्तव में यह अगर विश्व के श्रेष्ठ ग्रंथों का चयन किया जाए तो उनमें Vinay Patrika का स्थान निश्चित होगा, यह मानना चाहिए। Vinay Patrika एक नितांत मौलिक कथा वस्तु को लेकर हमारे सामने आती है। इस मौलिकता को हम उसकी विशदता के साथ भी देख सकते हैं। बहुत विराट फलक पर, परिदृश्य पर, विशद परिदृश्य पर इस रचना का ताना बाना तुलसी बुनते हैं। यह एक तरह का आवेदन पत्र अगर हम इसको माने, जैसा मैंने प्रारंभ में कहा, और यह आवेदन पत्र ईश्वर के प्रति, जो कि परमात्मा है, ब्रह्म है, सृष्टि के नियामक हैं, उस या जो तुलसी के आराध्य हैं, जिनको हम राम के रूप में जानते हैं, जो राष्ट्रनायक के रूप में भी हैं, विश्वनायक के रूप में भी हैं, ऐसे राम के दरबार में उनके समक्ष एक आवेदन पत्र, एक एक रिक्वेस्ट लेटर तुलसी भेजना चाहते हैं। अपने उद्देश्य में यह आवेदन पत्र जितना सफल हुआ है, साहित्यिक आवेदन पत्र के रूप में जितना सफल हुआ है, इतना किसी अन्य रचना में इस तरह का प्रयोग सफल नहीं दिखाई देता। बहुत बड़े पदाधिकारी, उच्च पदाधिकारी, जो जो जिसको हम सुप्रीम पावर मानते हैं प्रशासनिक व्यवस्था में, ऐसे उच्च अधिकारी तक अगर पत्र पहुंचाना है, भेजना है, तो वो सीधे सीधे तो जा नहीं सकता। उसके लिए माध्यम चाहिए और माध्यम भी अधिकारी, विद्वान, विश्वसनीय अधिकारी व्यक्ति चाहिए। जैसे मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल में बिहारी ने बड़ी सूझबूझ के साथ कृष्ण तक अपनी रिक्वेस्ट, अपना अनुरोध भेजने के लिए राधा को माध्यम बनाया। मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, जातन की झाई परे श्याम हरित द्वितीय होए। भक्त तो कृष्ण के हैं, लेकिन राधा को माध्यम बनाया, आद्या शक्ति जो कृष्ण की है। तो यहाँ पर तुलसी ने भी उसी सूझबूझ के साथ पत्र को सीधे नहीं भेजा जाए, नहीं भेजा जा सकता, थ्रू प्रॉपर चैनल जाना चाहिए। उसके लिए एक बाकायदा चरण है, सोपान है या क्रम सुनिश्चित है, उसके माध्यम से भेजा जाना चाहिए। इसका ज्ञान तुलसी के पास है। इसीलिए वो इस आवेदन पत्र को, इस आवेदन पत्रिका को इस ब्रह्मांड की सबसे बड़ी सत्ता, सर्वोच्च सत्ता, जो कि जो इस सृष्टि के नियामक भी हैं, चिरंतन भी हैं, कालजयी भी हैं, ऐसे बड़े अधिकारी को अगर ये पत्र भेजना है तो विधिवत भेजना चाहिए, थ्रू प्रॉपर चैनल भेजना चाहिए, सोपान से, क्रम से भेजना चाहिए। इसकी जानकारी तुलसी के पास है और इसके लिए वो एक एक योजना तैयार करते हैं। इसीलिए सबसे पहले वो अपने पत्र को राजा के दरबार तक, राजा के हाथों में भेजने से पहले वो देखते हैं कि किन किन देवताओं को की स्तुति की जाए जिसके माध्यम से उनका कार्य निर्विघ्न संपन्न हो, पत्र जो है वो अपने लक्ष्य तक पहुंच जाए। और इस पत्र के पहुंचने के बाद रा, रा, राजा से कौन सिफारिश करेगा, कौन-कौन इस काम के संपन्न होने में मदद कर सकता है, उनका भी ध्यान रखते हुए तुलसी ने गणेश जी की स्तुति सबसे पहले की। <clears throat> हम जानते हैं कि गणपति जो हैं वो निर्विघ्न संपन्नता के का वरदान देने वाले देवता हैं। कोई भी कार्य है सबसे पहले हम गणेश जी की स्तुति करते हैं, क्योंकि गणेश जो हैं वो एक तरह से शक्ति का प्रतीक तो है ही, लेकिन सबसे मुख्य उनका प्रतीकार्थ ज्ञान का प्रतीक वो हैं। तो गणपति की स्तुति करने से और गणपति की स्तुति करने से प्रकारांतर से भगवान शिव की और पार्वती की स्तुति भी होती है, क्योंकि उन्हीं के सुपुत्र हैं। तो तुलसी ने बड़ी सावधानी से गणपति की स्तुति की, फिर सूर्य देव की स्तुति की, फिर शिव भगवान की स्तुति की, शक्ति की स्तुति की, हनुमान, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न आदि, इन सब की वंदना करते हैं, स्तुति करते हैं। और इससे वो एक तरह से अपने पत्र के पक्ष में निर्णय लेने वाले राजा राम की मदद या राजा राम को एक तरह से इस पत्र के संदर्भ में निर्णय लेने के लिए प्रेरित करने, मदद करने के लिए इन सब की स्तुति तुलसी करते हैं। इस आवेदन पत्र में जिस तरह के क्रम और सोपानों का ध्यान रखा गया है वो तुलसी की प्रशासनिक सूझबूझ का, समाज, सामाजिक और समाज मनोविज्ञान की सूझबूझ का भी परिचायक दिखाई देता है। इसी तरह अगले क्रम में, स्तुति के इस अगले क्रम में उनको लगता है कि अभी और भी कुछ लोग हैं जो उनकी मदद कर सकते हैं, तो उसके लिए वो गंगा की स्तुति करते हैं, यमुना की स्तुति करते हैं और फिर काशी जो जो तीर्थ स्थल है, जो मुक्ति स्थल माना जाता है, उस काशी स्थल की महिमा का, महात्म्य का वर्णन भी वो करते हैं और चित्रकूट की स्तुति भी वो करते हैं, जो निश्चित रूप से चित्रकूट के घाट पर वही संतन की भीड़ जिसकी चर्चा हम बार बार करते हैं। तो इस तरह से वो ये ये सारे स्थलों और देवताओं आदि का स्तुतिगान करते हुए तुलसी अपने लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए अपनी पत्रिका का प्रेषण करना चाहते हैं। तो कुल मिलाकर पत्रिका के माध्यम से, आवेदन या निवेदन के माध्यम से तुलसी कहना क्या चाहते हैं, इस भव बाधा से, इस सांसारिकता से मुक्ति के बाद ईश्वर के चरणों में स्थायी वास हो, आवागमन का चक्र समाप्त हो, और ये जो सांसारिक बाधाएं हैं, तुलसी को एक बाहु रोग हो गया था तो उस बाहु रोग से मुक्ति की बात भी उन्होंने जो हनुमान बाहुक नाम की रचना लिखकर की थी। तो ये जो संसार के तमाम तरह के ताप हैं या कष्ट हैं, बाधाएं हैं, इनसे मुक्ति हो, बार बार शरीर धारण करो, छोड़ दो, इन आवागमन के चक्रों से मुक्ति हो और एक स्थायी रूप से ईश्वर के चरणों में वैकुंठ में स्थान मिल जाए, इस तरह की कल्पना वो करते हैं। तो गणेश जी की वंदना स्वर्ग के नियम के अनुसार, माने अगर स्वर्ग में जाना है तो पहले गणेश जी की वंदना तो करनी होगी, उसको उसको ध्यान में रखकर की गई। और गणेश के जो पिता हैं, जो महादेव हैं, देवों के देव हैं, भगवान शिव, उनको भी अगर ज़रूरत पड़े समय आने पर तो उनकी मदद भी ली जा सके, इसलिए उनकी भक्ति भी, उनकी वंदना भी वो करते हैं। और इसके बाद सूर्य की वंदना करते हैं, क्योंकि सूर्य आलोक विकीर्ण करने वाले देव हैं पूरी सृष्टि को, और ऊर्जा का संचार वहीं से होता है, इसलिए उनकी भी वंदना करते हैं। और सबसे उचित अधिकारी उन्हें राम तक अपनी बात पहुंचाने वाले अगर कोई लगते हैं तो वो शिव लगते हैं, इसलिए भगवान शिव की वंदना भी करते हैं। फिर शक्ति की स्तुति, क्योंकि शिव की वंदना होगी तो शक्ति की वंदना भी होगी। इस तरह से राम दरबार में प्रवेश यदि संभव है तो इन सब की मदद से ही संभव है। इस सब का बड़ा सुंदर एक तरह का विन्यास तुलसीदास करते चलते हैं। सबसे निकट और विश्वसनीय अगर सेवक कोई राम के हैं तो वो हनुमान है, इसलिए हनुमान जी की स्तुति भी, वंदना भी तुलसी विधिवत करते हैं। और लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न आदि जो उनके अनुज हैं, छोटे भाई हैं, उनकी वंदना भी करते हैं। इस तरह से इन समस्त देवी देवताओं के सहयोग से, आत्मीय राम के निकटस्थ जो लोग हैं उनके सहयोग से तुलसी अपनी Vinay Patrika को राम के दरबार तक पहुंचना चाहते हैं, लेकिन बहुत सावधान है, कहीं चूक ना हो, कहीं त्रुटि ना हो जाए, कहीं प्रोसीजरल कोई गलती ना हो जाए, इन सब बातों का ध्यान रखते हुए वो राम के, सीता के स्वभाव को जानते हुए, उनके सबसे प्रिय और आत्मीय जो विश्वस्त व्यक्ति हैं उनके बारे में जानते हुए वो ये प्रयास करते हैं। और जो सबसे अधिक विश्वसनीय, आत्मीय राम के लिए है वो सीता है। इसलिए राम की की विश्वस्त पात्र सीता है, इसको भी तुलसी जानते हुए बहुत अच्छे ढंग से इसका उपयोग करते हैं। इसलिए वो अपना जो निवेदन है, अपना जो आवेदन है, उसको प्रस्तुत करते हुए कहते भी हैं, बड़ी बड़ी माने मर्मस्पर्शी पंक्तियां हैं। कबहों का अम्ब अवसर पाई, कभी एक मौका मिल जाए, एक अवसर मिल जाए किसी तरह भी, क्योंकि राम तो राजा हैं और वो व्यस्त हैं बहुत, उनके पास समय कहाँ है, लेकिन आ, माता सीता से कह रहे हैं कि कबहों का अम्ब, जरा सा मौका मिले, कहीं थोड़ा सा भी स्पेस मिल जाए, स्थान मिल जाए, तो किसी तरह मेरी ये चिट्ठी जो है, मेरा ये पत्र जो है, ये सरका दीजिए राम के सामने, ताकि उनकी दृष्टि इस पर पड़े और वो मेरी वेदना और मेरी जो कठिनाइयाँ हैं उनका निवारण कर सकें। तो कबहों का अम्ब अवसर पाई, मेरी और सुधि ध्याई बे कछु करुण कथा चलाई। मेरी जो करुणा की कथा है वो बस एक बार शुरू कर दीजिएगा, आप चला दीजिए, किसी तरह मौका मिलते ही मेरी ये जो स्थिति है, अवस्था है, ये जो वेदना है, इसकी चर्चा एक बार राम से जरूर कर दीजिए। ये माता सीता से वो कहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि माता सीता के पास ही ऐसे अवसर आएंगे, स्थल होंगे, ऐसे ऐसी उपस्थिति होगी कि वो ये बात कह सकती हैं। जानकी जग जननी जनकी किए बचन सहाई, तरें तुलसीदास भव तब नाथ गुण गण गाई। तब तुलसी को लगता है कि एक बार जानकी के माध्यम से अगर ये बात राम तक पहुंच गई तो फिर आ, उनका जो कष्ट है वो दूर होगा, उनकी जो अपेक्षाएं हैं वो पूरी हो जाएंगी, राजा राम की जो कृपा है वो उन्हें प्राप्त होगी। ये उनका अगाध विश्वास, अटूट विश्वास दिखाई देता है। बड़े सटीक और सार्थक शब्दों का चयन तुलसी करते हैं, क्योंकि पत्र लिखना पर्याप्त नहीं है, पत्र का विधिवत उस स्थान पर पहुंचना भी बड़ा महत्वपूर्ण है। इसलिए क्या बढ़िया तरीके से कहते हैं, अवसर पाई, मौका मिल जाए, कभी अवसर मिले बीच में थोड़ा सा भी, तो उस पत्र को वो सरका दें। तो ये जो सटीक चयन है शब्दों का, सार्थकता है शब्दों की, और इस सृष्टि के, इस पूरे ब्रह्मांड के सबसे बड़े सर्वोच्च कोई अगर अधिकारी हैं, चिंतक हैं, नियामक हैं, सृष्टि जिनके संकेतों पर आगे बढ़ रही है, गतिमान हो रही है, उस उसकी कल्पना तुलसी करते हैं और वो राजा राम है। तो ऐसी ऐसे राजा राम जिनके पास कोई एक किसी एक विभाग का काम नहीं है, इस पूरी सृष्टि के न जाने कितने विभाग हैं, सबके काम वो देख रहे हैं, तो उनकी व्यस्तता तो स्वाभाविक है कि वो तो बहुत ज़्यादा व्यस्त होंगे। इसीलिए वो कहते हैं कि मौका मिलकर, अवसर ढूंढकर कोई जरा सा भी एक स्थान मिले तो मेरी बात चला दें। तो ये अति व्यस्तता राजा राम की उसकी तरफ संकेत भी किया। और तब नाथ गुणगन गाई की जैसी अभिव्यक्ति, ये भी उनकी इस सूझबूझ की ओर संकेत करती है कि किस तरह से मनोवैज्ञानिक ढंग से वो अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। तो इस तरह एक इसका मनोविज्ञान यह भी है कि पत्नी के माध्यम से राम जो Vinay Patrika प्राप्त करेंगे, स्वाभाविक है कि उस पर असर होगा। और इधर पत्नी के समक्ष पति की प्रशंसा करना, स्तुति करना, यह भी मनोवैज्ञानिक है। तो तुलसी ने इस आवेदन पत्र को एक बहुत ही बढ़िया ढंग से पूरे मनोवैज्ञानिक क्रम से तैयार करते हुए अपनी मनोभावना को व्यक्त किया है। कैसा अद्भुत सोपान क्रम है इस रचना का, उसको हम देख सकते हैं कि वो चिट्ठी को राम तक ले जाती है। सावधान तुलसी बहुत सावधान है, क्यों? क्योंकि प्रशासन में चूक नहीं होनी चाहिए। वो जहाँ कहीं भी उन्हें लगता है कि कुछ गलती हुई, कुछ त्रुटि हुई, तो वो अनर्थ कर देगी। इसलिए वो राम की विधिवत स्तुति करते हैं, राम की प्रशंसा करते हैं, राम का गुणगान करते हैं। और इससे स्वाभाविक है कि जो सीता माता हैं उनको भी प्रसन्नता होगी और फिर उनके प्रति, उनके मन में, सीता के मन में तुलसी के प्रति एक आत्मीयता का, सद्भाव का की सोच आएगी। इसलिए सबसे बड़ा या मुख्य कारण जो जो क्षमा करने का जो अधिकार है, गलतियों को, त्रुटियों को भूल कर और अब भक्त वात्सल्य जो है राम का, उसको ध्यान में रखकर तुलसी ये बात कहते हैं कि अगर कोई बड़ा अधिकारी, सर्वोच्च अधिकारी क्षमा करेगा तो स्वाभाविक है कि अपराध जो है वो समाप्त हो जाएंगे। तो तुलसी ने जो जिस स्वर्ग और नरक की परिकल्पना हमारे यहाँ की गई, उस स्वर्ग के औपचारिक नियमों का भी अनुपालन किया और उसी तरह से फिर क्रमशः प्रोसीजरल बातों को ध्यान में रखते हुए विधिवत पत्र भेजने की श्रृंखला का निर्वाह किया। इस तरह एक एक सूची, एक एक धारा, जैसे संविधान पूरा कंठस्थ होता है ना, उस तरह से समस्त चीज़ों का विधिवत पालन किया। वो सब याद है तुलसी को, उनका अनुपालन करते हुए, और वे अपनी सूचना राम तक पहुंचाते हैं। और वो कहते भी हैं, बिहसि राम कयो सत्य है, सुधि मैं हूँ सही है। बिहसि राम कयो सत्य है, सुधि मैं हूँ सही है, मुदित माथ नावत बनी तुलसी अनाथ की परी रघुनाथ सही है। और ये जो शब्दों का जो संदर्भ सापेक्ष रचनात्मक प्रयोग है, ये वास्तव में तुलसी जैसे महाकवि का, विराट कवि का ही काम हो सकता है। राम को तुलसी किस रूप में देखना चाहते हैं? वो वो इस रूप में देखना चाहते हैं कि वो समस्त अधिकारों से संपन्न राजा राम हैं और उनकी चिट्ठी पर वो विचार कर रहे हैं। और दूसरी तरफ तुलसी की मनस्थिति का बोध राम को है कि तुलसी ये क्या चाहते हैं और ये Vinay Patrika जो भेज रहे हैं वो क्यों भेज रहे हैं, ये भी वो जानते हैं। इसलिए आवेदन पत्र पर विचार करते हुए <clears throat> जब राम सही का निशान लगा देते हैं, राइट जिसको हम कहते हैं, तो तुलसी तो गदगद हो जाते हैं। इसीलिए बार बार कहा कि सुधि में हूँ सही है। और ये जो Vinay Patrika है इस पर सही का चिन्ह लगते ही एक तरह से ये मान लीजिए कि अधिकारी ने एक संस्तुति कर दी, एक अनुमोदन दे दिया और उस पर साइन अपने सिग्नेचर या अपने हस्ताक्षर कर दिए उस चिट्ठी पर। ये जो परिकल्पना है तुलसीदास की, ये वास्तव में अद्भुत है, क्योंकि अगर सर्वोच्च सत्ताधारी शक्ति के हस्ताक्षर हो जाएं पत्र पर तो समझो जो जो अपेक्षाएं हैं वो पूरी हो गई और जो कार्य है वो बन गया, सिद्ध हो गया। इस तरह Vinay Patrika, जैसा कि जाहिर है, स्पष्ट है कि वह एक अर्जी, एक एप्लीकेशन है और विधिवत क्रम सोपान से भेजी गई है। <clears throat> जज्बात की जो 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 ज, उनकी जो मनोभाव हैं, उनकी जो इच्छाएं हैं, उनकी जो अपेक्षाएं हैं तुलसी की, वो कितनी ईमानदार हैं, इसका बोध भी राम के सामने होता है। और इस तरह से तुलसी आश्वस्त हैं, विश्वस्त हैं कि जब मन साफ है, स्पष्ट है, तो पत्र पर सकारात्मक दृष्टि से विचार अवश्य होगा। ये एक विश्वास लेकर तुलसी अपने पत्र को भेजते हैं, इसलिए निडर होकर वो अपनी बात कहते भी हैं। और तुलसी की ये अर्जी, ये एप्लीकेशन, ये आवेदन वास्तव में इस पूरी सृष्टि के नियामक राजा राम के प्रति भेजी हुई एक विलक्षण, एक अद्भुत अर्जी या एप्लीकेशन है। इस तरह से Vinay Patrika की जो रचना हुई है वो भारतीय मूल्यों, भारतीय सांस्कृतिक जो हमारी विरासत है उसको ध्यान में रखकर की गई है। किस तरह से हम अपने आराध्य के प्रति, अपने ईश्वर के प्रति किस तरह का भाव रखते हैं और हमारी भक्ति का स्वरूप क्या हो जाता है उस सर्वशक्तिशाली ईश्वर के समक्ष जाकर, इस पर भी हम देख सकते हैं, चिंतन कर सकते हैं। ये दो सौ उन्यासी पदों की रचना है। सो उन्यासी पद बड़े बड़े पद भी हैं और जिस तरह का कलात्मक अभिव्यक्ति का जो सौंदर्य है तुलसी का, भाषा का, अलंकारों का, शिल्प विधान का जैसा विराट और विलक्षण रूप हमें इस रचना में मिलता है, वो तुलसी के महाकवि होने का परिचय बन जाता है। एक मुक्तक काव्य के रूप में जब हम इस रचना को देखते हैं तो एक और बड़ी विशेषता इस रचना की है कि राग तत्व से ये युक्त रचना है। रागों का, संगीत का जो अद्भुत ज्ञान तुलसी के पास था, जिस तरह की राग रागिनियों का सुंदर नियोजन इस रचना में हुआ है, वो वास्तव में अद्भुत है, विलक्षण है। चाहे वो बात धनाक्षरी की हो, रामकली की हो, भैरव आदि की हो, गौरी, केदार, मल्हार, भैरवी, बसंत, कल्याण आदि, ऐसे करीब करीब तेईस चौबीस राग हैं जिनका बड़ा सुंदर प्रयोग इस रचना में तुलसीदास ने किया है। इसलिए Vinay Patrika एक गेय रचना भी बन गई है, एक संगीतात्मक रचना भी बन गई है। ये अद्भुत उपलब्धि है। दर्शन, भक्ति, प्रपत्ति और उसके साथ साथ गेयता, अगर उसको गाकर हम, जैसे तुलसी तो बहुत बड़े संगीतज्ञ भी थे, श्री रामचंद्र कृपालु भजमन हरण भव वै दारुणम, नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंज अरुणम, जब इसको वाद्य यंत्रों के साथ गेय रूप में प्रस्तुत किया जाता है तो अद्भुत आनंद की अनुभूति होती है। ऐसे न जाने कितने पद हैं तुलसी के, चाहे बात मानस के गेयता के न जाने कितने रूप सृष्टि के सामने हैं, अलग अलग शैलियों में, अलग अलग अंदाजों में लोगों ने उनका गायन किया है। तो तुलसी के पास जो आंतरिक लय है, अन्विति है, वो विलक्षण है और उसका उपयोग यहाँ भी किया गया है। यह भी सिद्ध है कि संगीत शास्त्र के तुलसी ज्ञाता थे और इसका एक प्रमाण हमने गीतावली जैसी रचना में भी देखा, क्योंकि गीतावली भी गेय रचना है, बहुत सुंदर गीति तत्व की दृष्टि से, गीति काव्य की दृष्टि से उसे हम अद्भुत रचना मानते हैं। तो जहाँ तक Vinay Patrika की बात है, उसमें ये सारी विशेषताएं समाविष्ट हैं। ब्रजभाषा का जो माधुर्य है, जो लालित्य है और संगीत का जो माधुर्य है, उन सब का एक अद्भुत संगम इस रचना के माध्यम से हमें मिलता है। और तुलसी की जो संस्कृतज्ञ होने की जो का जो परिचय है, संस्कृतविद होने का जो परिचय है, कि ऐसी अद्भुत Sanskrit का एक एक आभिजात्य Sanskrit का भी प्रयोग तुलसी रचना के माध्यम से करते चलते हैं। और जहाँ कहीं लोक की बात आती है तो लोक भाषा का प्रयोग भी करते चलते हैं। तो ये कुल मिलाकर तुलसी ने इस रचना को बहुत ही अद्भुत विलक्षण रचना बनाया। और रामचरितमानस के बाद अगर तुलसी की और आ, कोई बड़ी रचना, कोई प्रेरक प्रेरक रचना है, जिसको, जिसके सामने विश्व नतमस्तक होता है, वो Vinay Patrika है। और Vinay Patrika का जो ब्रजभाषा का सौंदर्य है वो वास्तव में निराला है। इससे ये तो पता लगता है कि वो बहुभाषाविद थे, वो केवल Awadhi भाषा के अधिकारी विद्वान नहीं थे, अपितु Sanskrit के साथ साथ Brij भाषा के भी वो पांडित्यपूर्ण ज्ञान रखने वाले अधिकारी विद्वान थे। Vinay Patrika जो है, जब हम एक अपना पर्सनल लेटर कोई कोई अपनी अपना आवेदन पत्र भेजते हैं तो वो स्वाभाविक है कि वो आत्मपरक होता है, क्योंकि हम अपनी पीड़ा, अपनी कठिनाई, अपनी दुविधा, अपनी वेदना इसको व्यक्त करना चाहते हैं। तो आत्मपरक कविता का एक उदाहरण Vinay Patrika है। कवि और पाठक यानी वक्ता और श्रोता जैसे हम कहते हैं, इस रचना में आमने सामने दिखाई देते हैं। कवि ऐसा लगता है जैसे पाठक से बात कर रहा है, संवादात्मकता की स्थिति बनती है और इसीलिए विश्वसनीयता भी बनती है। और यही आत्मपरक कविता की एक बड़ी अद्भुत, बड़ी विलक्षण, बड़ी महत्वपूर्ण पहचान भी है। इस रचना में पाठक तुलसीदास के ठीक सामने बैठ जाते हैं और तुलसीदास अब उस चिट्ठी का, उस पत्र, पत्रिका का ब्यौरा जो है वो प्रकट करते हुए चलते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें बहुत गहन, गंभीर और सुरुचिपूर्ण ढंग से तुलसी ने अपनी मनस्थिति को, अपनी बातों को व्यक्त किया और जितनी गहनता है उतनी विराटता और ऊंचाई भी है, उतनी विशालता भी है। ये ये जो इसका जो समन्वय और एक तरह से समावेश तुलसी ने किया है, ये कोई दूसरा कवि सामान्यतः नहीं कर पाता। इस तरह से बहुत बड़ी विशेषता अगर इस रचना की कोई है तो वह है अगाध, अटूट, अनन्य भक्ति तुलसी की, अनन्य भक्ति। और अनन्य भक्ति भी ये कि बिल्कुल प्रपत्ति के रूप में अपने आप को, प्रपत्तिवाद जिसको हम कहते हैं भक्ति का, उस रूप में हम इस तुलसी की भक्ति को देख सकते हैं। तो जो भारतीय सांस्कृतिक भक्ति परंपरा की मूलभूत सोच है, चेतना है, उसका एक सशक्त उदाहरण, प्रामाणिक उदाहरण हमें इस रचना में मिलता है। इस तरह तुलसीदास की यह वह प्रौढ़तम रचना है जो प्रपत्ति काव्य के रूप में जानी जाती है। प्रपत्ति का संबंध दर्शन के बहुत सारे हमारे यहाँ अद्वैतवाद, फिर अद्वैतवाद की प्रतिक्रिया में विशिष्टाद्वैत, शुद्धाद्वैत, द्वैताद्वैत आदि आदि, ये बहुत सारे दर्शन मिलते हैं। तो प्रपत्ति का जो संबंध है वो विशिष्टाद्वैतवाद और द्वैताद्वैतवाद जैसे वैष्णव दर्शनों से दिखाई देता है और सर्वस्वीकृति इसी के माध्यम से उसकी बनती है। जो रामानुजाचार्य के अनुसार चित्त और अचित चित्त और अचित एवं ईश्वर, इनके तीन मूल तत्व हैं। और ईश्वर ईश्वर अंगी है, प्रधान है, चित्त और अचित उसके विशेषण या अंग हैं। इसी कारण रामानुज दर्शन के रूप में विशिष्टाद्वाद, विशिष्टाद्वैतवाद की प्रतिष्ठा करते हैं। ये जो विशिष्टाद्वैतवाद है, ये रामानुजाचार्य द्वारा स्थापित किया गया महत्वपूर्ण दर्शन है। तो इसमें ईश्वर, चित्त और अचित, इन की पूरी जो प्रक्रिया है, संबंध है, उसकी चर्चा की जाती है। चित्त तत्व ही जीवात्मा है और अचित्त तत्व जगत है। जीव की तीन कोटियां बताई गई, एक बद्ध, एक मुक्त, एक नित्य। बद्ध जीव की मुक्ति का सर्वोपरि साधन भक्ति और प्रपत्ति है। ये जो सांसारिकता में, मोह में, भौतिकता में बद्ध जीव है, चित्त है, आत्मा है, उसका मोक्ष अगर कुछ हो सकता है, मुक्ति हो सकती है, तो उसका सबसे श्रेष्ठ साधन अगर कोई है तो वह भक्ति है, और भक्ति भी प्रपत्तिवादी भक्ति है। प्रपत्ति शब्द शरणागति के लिए प्रयुक्त हुआ है। शरणागत होकर बद्ध जीव ईश्वर की शरण में जाता है, बद्ध जीव, और मुक्ति या मोक्ष की आकांक्षा करता है और वो उसे प्राप्त करता है। मोक्ष ईश्वर की कृपा से ही प्राप्त हो सकता है, इसलिए भक्ति प्रपत्ति ही मोक्ष का साधक है। मोक्ष को साधना है तो भक्ति प्रपत्ति का आ, की मदद लीजिए, सहायता लीजिए। अर्जुन शरणागत हुए थे तभी उन्हें श्रीमद् भगवत गीता का अमृत प्राप्त हुआ था। यानी भगवान ने गीता का उपदेश अर्जुन को क्यों दे दिया? क्योंकि वो पूर्णतः भगवान कृष्ण की शरण में चले गए और उन्होंने कहा कि जो भी कुछ है अब आपके हाथ में है। <clears throat> तब वो गीता का उपदेश देते हैं। इस तरह से जो प्रपन्नता है उसकी दो कोटियां बताई गई दर्शन में, दृप्त और आर्त। तुलसी के राम आरति हरन शरण सुखदायक, आरति हरन शरण सुखदायक। जो आर्त है, जो दुखी है, उसके दुख को हरने वाले और अपनी शरण में स्थान देने वाले राम हैं। इसलिए <clears throat> इसी बात को ध्यान में रखकर तुलसी कहते भी हैं, मोह समान आरत नहीं आरति हर तो सो। तुझ जैसा आर्त हरने वाला कोई नहीं और मेरे जैसा आर्त कोई दुनिया में नहीं है। <clears throat> तुलसी के राम शरणागत का त्याग किसी भी स्थिति में नहीं कर सकते। जो शरण में आ गया फिर उसके वो रक्षक, शरणागत रक्षक राम है। किसी भी स्थिति में वो उसे छोड़ते नहीं, फिर अपनी कृपा का पात्र बनाए रखते हैं। कोटि विप्र बद लाग ही जाही, आए शरण तज नाही ताही। उसको छोड़ते नहीं कभी भी तो राम। इस दिशा में लाभ हानि, कर्म अकर्म, इन सब का वो कोई भेद नहीं करते। ऊंच नीच, छोटा बड़ा, अपना पराया, गरीब अमीर, और आ, कैसा है, अगर वो कैसा भी है लेकिन राम की शरण में आ गया है तो फिर राम उसका उद्धार करते हैं। ये बात तुलसी की दृष्टि में साफ है। Vinay Patrika में तुलसीदास राम की शरण प्राप्ति करने का लक्ष्य सदैव अपने समक्ष रखते हैं। बार बार एकमात्र उद्देश्य है कि कहीं से भी कैसे भी वो राम की शरण में चले जाएं और राम उस, उनके उन्हें शरण देने वाले हो जाएं, शरणागत रक्षक हो जाएं, उनकी कृपा उन्हें प्राप्त हो जाए। दृप्त जीव सत्कर्म विश्वासी होता है, आर्त जीव प्रभु कृपा विश्वासी होता है। दो तरह के जीव हैं, एक तो जो अपने कर्म पर भरोसा रखकर चलता है और एक जो पूर्णतः भगवान के भरोसे अपने को छोड़ देता है। तुलसी तो दास्य भक्ति को सर्वोपरि मानते हैं, इसीलिए उन्हें इस भक्ति का एक तरह से प्रवर्तक भी माना जाता है। राम और अपने संबंध उनकी दृष्टि में बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं और इसीलिए वो चरण शरण गति के लिए अपना लक्ष्य निर्धारण कर लेते हैं और कहते भी हैं, तू दयालु दीन हो तू दानी हो भिखारी, तू दयालु दीन हो, तू दयालु दीन हो तू दानी हो भिखारी, हो प्रसिद्ध पात की तू पाप पुंजहारी। <clears throat> मैं तो जग विदित जग प्रसिद्ध पापी हूं और तुम पापों से मुक्त कराने वाले विश्व प्रसिद्ध शरण शरणागत रक्षक तुम ही हो। नाथ तू अनाथ को अनाथ कौन मोसो, नाथ तू अनाथ को अनाथ कौन मोसो, मेरे जैसा अनाथ दुनिया में और कौन मिलेगा। मो समान आरत नहीं आरती हर तो सो, मेरे जैसा आर्त कोई दूसरा नहीं मिलेगा, लेकिन तेरे जैसा आर्त हरने वाला, पीड़ा हरने वाला दूसरा दुनिया में कोई नहीं मिलेगा। ये भरोसा, ये अगाध विश्वास तुलसी के पास है। तो ही मोहि नाते अनेक मानिए जो भावे, ज्यों ज्यों तुलसी कृपालु चरण शरण पावे। कैसा भी रिश्ता, कैसा भी नाता तुम समझो, लेकिन अपने चरणों में मुझे स्थान एक बार अवश्य दे दो। विशुद्ध शरणागत शरणागति के याचक बनकर, प्रार्थी बनकर, सारे तर्क, सारे प्रश्न, सारी शंकाओं को दरकिनार एक किनारे छोड़कर और राम के प्रति पूर्णतः समर्पित भाव से प्रस्तुत होते हैं। मैं हरि पतित पावन सुने, मैं पतित तुम पतित पावन दो बानक बने। मैं हरि पतित पावन सुने, मैं पतित तुम पतित पावन दो बानक बने।
दास तुलसी शरण आयो राखिए अपने। तुलसीदास अपने को शरण में आया हुआ उस दास की तरह कहते हैं कि अब तुम ही सब कुछ हो, सर्वज्ञ हो, बचा सकते हो। तुलसी कहते हैं, हे प्रभु, तुम्हारे जैसा शक्तिशाली, समर्थ, शरणागत रक्षक, भक्तवत्सल दुनिया में दूसरा कोई नहीं है। और मेरे जैसा खल, मेरे जैसा त्रुटि और दोषों से भरा हुआ कोई दूसरा नहीं है। इसीलिए अगर मैं अन्यत्र कहीं सोचूं भी तो कहाँ जाऊं? मेरे पास तो कोई विकल्प ही नहीं है तुम्हारे अतिरिक्त। यदि कोई होता तो मैं सोचता भी, लेकिन जब कोई है ही नहीं तो मैं क्यों सोचूं, क्यों जाऊं? मेरा स्वभाव ही आपके चरणों में स्थायी रूप से रमन करने का है, मैं वहीं रहना चाहता हूं। इसलिए आप मुझे अपनाइए। ये आपकी भी व्यवस्था है कि मुझे अपनाना ही पड़ेगा, क्योंकि अन्यत्र कहीं मैं जा नहीं सकता, जाना चाहता नहीं। और आपका स्वभाव है कि जो शरण में आएगा उसका उद्धार करना है, उसकी रक्षा करनी है। इसलिए हे प्रभु, आपको मुझे अपनाना ही पड़ेगा। तो क्या कहते हैं, देव दूसरों कौन कृपालु? बताओ दूसरा कौन है जो तुम्हारे जैसा कृपालु है, जो तुम्हारी जैसी कृपा अपने पास रखता हो और भक्तों का उद्धार करता हो। जाऊं कहाँ तजी चरण तिहारे, तुम्हारे इन चरणों को छोड़कर अन्यत्र जाऊं तो कहाँ जाऊं? काको नाम पतित पावन जग के ही अति दीन प्यारे। कौन है जिसको दीनहीन बड़े प्रिय हैं? कोई दूसरा नहीं है तुम्हारे से अतिरिक्त, तुम्हारे जैसा दूसरा कोई है ही नहीं। इसलिए जाऊं तो कहाँ जाऊं? कहीं और मुझे पतित पावन जग में कोई दूसरा दिखाई देता ही नहीं है। विश्वास एक राम नाम को। और ये जो चातक जैसी जो भक्ति है कि एक राम नाम का विश्वास है और कोई किसी पर भरोसा ही नहीं मुझे। मैं किसी में वो शक्ति, वो सामर्थ्य, वो गुण देख देख ही नहीं पाता, है ही नहीं किसी में। इसलिए मैं तो तुम्हारे चरणों में हूं और तुम्हें मेरा कल्याण, मेरा उद्धार करना होगा, अपने शरणों में स्थान देना ही होगा। कहाँ जाऊं, कासों कहूं और ठौर न मेरे, जन्म गंवायो तेरे ही द्वार किंकर तेरे। जाऊं कहां को विपत्ति निवारक भव तारक जग माही। कौन है विपत्ति से का निवारण करने वाला और इस भव सागर से पार लगाने वाला? तेरे अतिरिक्त तो दुनिया में कोई और है नहीं। इसलिए मैं कहीं जाऊंगा नहीं, यहीं तुम्हारे चरणों में रहूंगा और तुम्हें मेरा उद्धार करना ही होगा। ये जो एक अटूट आस्था, भक्ति, अनन्य भक्ति, विश्वास तुलसी का है, ये वास्तव में अद्भुत है।
इस तरह से हम देखें तो तुलसी ने समर्पण की पराकाष्ठा इसको इस रचना के माध्यम से प्रस्तुत किया है। कहीं वो व्याज स्तुति का रचनात्मक उपयोग करते हैं बहाने से, कहीं वो व्याज निंदा का, कहीं वो परिकर का, कहीं वो परिकरांकर का। इस तरह से आलंकारिक सौंदर्य वो भी कविता के सौंदर्य में चार चांद लगाता चलता है। राम के चरण शरण प्राप्ति उनका सर्वोपरि और सर्व प्राथमिक लक्ष्य बन जाता है। इसीलिए तुलसी का प्रपत्तिवाद रामानुज के प्रपत्तिवाद से कुछ कुछ शैली में अलग दिखाई देता है, भिन्न दिखाई देता है। तुलसी के आराध्य विष्णु नहीं है, जबकि अवतार वही है, लेकिन राम है। भले ही वे विष्णु के अवतार हों, पर राम ही उन्हें अपने आराध्य दिखाई देते हैं। तुलसी का जो भक्तिभाव है वह विलक्षण है। उनके भक्ति पथ पर, भक्ति मार्ग पर कोई भेद नहीं है। शूद्र भी, नारी भी, कोल भी, भील भी, अभीर भी, और इसी तरह किरात भी, सब के सब उस भक्ति पथ में उनका स्वागत है, शामिल हैं वो, और सब मिलकर आगे भगवान राम की भक्ति करते हैं। Vinay Patrika में वे जगत और माया व्याप्ति का उल्लेख भी करते चलते हैं। प्रपत्ति शब्द का एक अर्थ अनन्य भक्ति लिया है, तुलसी ने ये लिया है। इसीलिए तुलसी की जो ये रचना है, ये इस दृष्टि से प्रपत्तिवाद में राम चरण रति, राम शरण गति, राम के प्रति समर्पण, अनन्य भक्ति, ये सब कुछ समाहित हो जाता है। ये ये दास्य भक्ति की का उत्कर्ष है, उसकी पराकाष्ठा है। प्रारंभ से अंत तक तुलसी का ध्येय एकमात्र रहा है, जिसको एक आस विश्वास एक वो कहते हैं, और वो है राम भक्ति। इसीलिए उस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वो कहीं गणपति की स्तुति करते हैं, कहीं सूर्य की स्तुति करते हैं, कहीं शिव और पार्वती की स्तुति करते हैं, शक्ति की, कहीं गंगा की, कहीं यमुना की। ये सारी स्तुतियों का एकमात्र ध्येय है कि राम की भक्ति मिल जाए, राम के शरण, राम के चरणों में स्थान मिल जाए और उस शरणागत रक्षक भक्त वत्सल का अगाध स्नेह, अगाध प्रेम प्राप्त हो जाए। <clears throat> तुलसी ने चातक भक्ति के रूप में अपनी भक्ति को स्थापित किया। एक भरोसो एक बल, एक आस विश्वास, एक राम रघुनाथ हित चातक तुलसीदास। विकल्प स्वीकार्य नहीं है। चातक को जिस तरह से विकल्प नहीं चाहिए, ऐसे ही तुलसी को भी राम भक्ति का कोई दूसरा विकल्प नहीं स्वीकार्य। तुलसी के राम सर्वव्यापी हैं, ब्रह्म है, वो दशरथी राम भी हैं, इसीलिए चातक भक्ति उन्हें सर्वश्रेष्ठ लगती है। राम राम रटु, राम राम रटु, राम राम जपु जिह्वा, राम नाम नवनेह में को मन हठी होई पपीहा। तुलसी की जो प्रपत्ति है वो मौलिक है। भक्त कवि हमारे यहाँ एक से एक बड़े हैं, न केवल ब्रजभाषा में, Awadhi भाषा में, भोजपुरी में, मैथिली में विद्यापति जैसे भक्त भी हैं। <clears throat> और भारत की अनेक भाषाओं में एक से एक बड़ा भक्त कवि हमें मिलता है, लेकिन ऐसी भक्ति अन्यत्र कहीं देखने को नहीं मिलती। ये तुलसी मनसा वाचा कर्मणा पूरी तरह से अर्पित समर्पित भक्ति भाव से राम के चरणों में अपने को छोड़ देते हैं। यही है कि जब सब कुछ छोड़ दिया उस पर, तो फिर उसके पास भी कहाँ विकल्प बचता है। वह फिर भक्त की सहायता के लिए, वो जो हम गजग्राह्य प्रसंग में देखते हैं कि भगवान विष्णु दौड़े चले आए, <clears throat> वह जो गणिका प्रसंग में हम देखते हैं, तो ये जो विश्वास है तुलसीदास का, ये अद्भुत है। इसीलिए तुलसी को मानवता का कवि भी कहते हैं। वो जो मानव मूल्य है उनकी रक्षा तुलसी ने विलक्षण रूप में इस रचना में की है। वे पुराने और नए का समन्वय करते चलते हैं। वो राम और शिव का भी समन्वय करते हैं। शिवद्रोही मम दास कहावा सोई उस आदमी को स्वप्न में भी तुलसी पसंद नहीं करना चाहते। सोई नर मोहि सपने हूं नहीं भावा। तो भक्ति जड़ चेतन में, नर नारी में, सबके लिए वो उसकी कल्पना, परिकल्पना करते हैं। उनकी भक्ति जो उपेक्षित रहे हैं, जो हाशिए में रहे हैं, उनके लिए भी है। इसलिए वो तुलसी को किसी भी तरह से दूर दराज में कहीं आंशिक रूप से भी हम सांप्रदायिक नहीं मान सकते। तुलसी का जो का जो भक्तिभाव है वो राष्ट्र चेतना का भक्तिभाव है। उनमें, उनकी भक्ति में सब समान अधिकारी हैं, समान पात्र हैं, ऐसी सोच वो लेकर चलते हैं। उन्होंने वेदों का आधार भी स्वीकार किया, पुराणों का, उपनिषदों का, पुरा ग्रंथों का, स्मृति ग्रंथों का, जहां से जो उन्हें ग्राह्य मिला, स्वीकार्य मिला, उन्होंने उन सबको ले लिया। कृष्ण के प्रति भी अखंड भक्ति तुलसी के मन में है। वो कृष्ण भक्त भी थे, इसलिए राम और कृष्ण का भेद भी उन्हें स्वीकार्य नहीं है। कृष्ण गीतावली तुलसी की बड़ी विलक्षण रचना मानी जाती है और Vinay Patrika में इसी तत्व को वो कई तरह से, अलग-अलग तरह से व्यक्त करते हैं। बहुत ही जो जिसको हम कल्पना की सृजनशीलता कहते हैं वो तो है ही, लेकिन भक्ति की जो विलक्षण अनुभूति है उसका भी प्रस्तुतिकरण है। जिन बांधे सुर असुर नाग नर प्रबल कर्म की डोरी, जिन बांधे सुर असुर नाग नर प्रबल करम की डोरी, सोई अविच्छिन्न ब्रह्म जसुमति, हठि बांध्यो सकत न छोरी। जाकी माया बस बिरंच शिव, नाचत पार न पायो, करतल ताल बजाए ग्वाल जुब तिन सोई नाच नचायो। ये वही कृष्ण है। कैसी अद्भुत परिकल्पना तुलसी के मनोमस्तिष्क में है कृष्ण की, उनके सामर्थ्य और शक्ति की। वह क्या क्या भाव है तुलसी के पास, क्या अनुभूति है तुलसी के पास कि वो राम और कृष्ण का जिस तरह से आत्मसात करके स्मरण करते हैं उनको, ये अद्भुत है। राम और कृष्ण की एकता के प्रतिपादक बनकर भी तुलसी Vinay Patrika में हमारे समक्ष आते हैं। भारतीय जीवन, भारतीय दर्शन, भारतीय संस्कृति, भारतीय मूल्य <clears throat> और भारतीय साहित्य की विलक्षण विरासत, उन सब का जहां जहां तुलसी अपने साहित्य में रचनात्मक उपयोग कर सकते हैं, बेबाकी के साथ करते हैं, क्योंकि उन्हें भारतीय संस्कृति का पुनर्आख्याता कवि भी कहा जाता है तुलसी को। इसलिए जहां अवसर मिलता है, अगर हमारी Sanskrit संपदा और Sanskrit ग्रंथों में उपलब्ध विचार और मूल्यों की संपदा, उसका भी उपयोग करना चाहते हैं। इसलिए तुलसी में बहुत सारा Sanskrit साहित्य प्रकारांतर से आ गया है। तुलसी अनुवादक नहीं है। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत है, उसका सीधा सीधा अर्थ जब जब होई धर्म की हानि, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे एक तरह से वो अनुवाद है, लेकिन नहीं, वो तुलसी की मौलिकता पर कोई संशय नहीं है, क्योंकि तुलसी ने अध्ययन बड़ा गहन किया है। इसलिए उस नाना पुराण निगम आगम का जैसा रचनात्मक उपयोग वो अपनी रचनाओं में कर सकते हैं, वो करते चलते हैं, चाहे बात मानस की हो, रामचरितमानस की, या Vinay Patrika, गीतावली, कवितावली आदि की हो। इसीलिए उन्होंने समस्त धर्मों में एकत्व की भावना की भी प्रतिष्ठा की है। ऐसा नहीं कि वो किसी एक धर्म के प्रवर्तक हों या उसी की बार-बार चर्चा करते। उन्होंने समभाव की, समन्वय की बात सभी जगह की है। कृष्ण ही नहीं, विष्णु के समस्त अवतारों के प्रति भी तुलसी नतमस्तक हैं और उन रूपों को भी वो स्वीकार करते चलते हैं। अवतारवाद का उत्कर्ष हमें चरम उत्कर्ष तुलसी की रचनाओं में दिखाई देता है। Vinay Patrika में अवतारवाद का दर्शन बहुत अधिक समन्वय संपन्न रूप में प्रस्तुत होता है। तुलसी ने पाखंड और कर्मजाल जो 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 जिसको हम कर्मकांड कहते हैं, उसका विरोध ही किया है। उसकी उसकी पक्षधरता तुलसी में दिखाई नहीं देती है। वो ज्ञान और कृपा की बात करते हैं। ज्ञान अगर है तो कृपा अवश्य होगी। इसलिए कृपा निधान की शरण में आप अपने ज्ञान चक्षु खोल कर जाएंगे तो निश्चित उसका लाभ होगा। और विष्णु के अवतार बुद्ध की स्तुति भी प्रकारांतर से तुलसी करते चलते हैं। तुलसी ने गंगा, यमुना, चित्रकूट, हिमगिरी, काशी, काशी को तीर्थ स्थल माना है। तो ऐसे स्थल जहाँ जाने से कल्याण होता है, उद्धार होता है, मोक्ष मिलता है, उनकी भी स्तुति बार बार वो करते चलते हैं। तो तुलसी के मन में बात नदी की हो, बात पर्वत की हो, बात स्थान की हो, क्योंकि स्थान देवता का भी महत्व हमारे यहाँ माना गया, तो वो सभी को स्तुत्य मानते हैं, सभी की स्तुति करते हैं। ये तुलसी की विराटता है और उनके हृदय का उदार और उदात्त रूप है। इस तरह से तुलसी ने मानवता की प्रतिष्ठा हर जगह अपनी रचनाओं में, विशेष रूप से Vinay Patrika में की है। वे बहुत सारे रंग बिरंगे धर्मों को <clears throat> स्वीकार करते हैं। उनके मन में किसी एक धर्म की प्रतिष्ठा और दूसरे धर्म की प्रतिष्ठा न हो, ऐसी भावना कहीं दिखाई नहीं देती। निर्गुण और सगुण में, निराकार और साकार में, अद्वैत और बहुदेव में, इसी तरह सूक्ष्म उपासना और मूर्ति पूजा में, इसी तरह अहिंसा और शांति में, सत्य, आपद धर्म, प्रेम और श्रेय आदि न जाने कितने समन्वय तुलसी करते हैं। सबको मिला जुला कर वो लेकर चलना चाहते हैं। वो केवल आभिजात्य के पक्षधर नहीं है, वो जो उपेक्षित पात्र हैं उनको भी साथ लेकर चलना चाहते हैं। तो तुलसी के पास जो एक दर्शन है, जो एक दृष्टि है और एक जो सुदीर्घ जीवनानुभव है, वो उन्हें एक बड़ा कवि, एक विशाल विराट कवि, महाकवि बना देता है। उपनिषदों से, वेदों से, रामायण से, महाभारत से और स्मृति ग्रंथों से, न जाने कहाँ कहाँ से तुलसी जो कुछ प्रेरक है, जो कुछ रचनात्मक है, जो कुछ सृजनात्मक है, उसको लेते चलते हैं और अपनी रचना में पिरोते जाते हैं। इस तरह तुलसी का जो भक्तिभाव है वो स्तुत्य है और सार्वभौमिक भावनाएं उनकी रचनाओं में, उनकी कविताओं में मिलती हैं। बलि पूजा चाहत नहीं, चाहत एक ही प्रीत, सुमिरत ही मनो भलो, पावन सब हूँ रीत। कुछ भी कहीं भी वो त्रुटि की तरफ जाना ही नहीं चाहते, कहीं भी वो कोई कोई जैसे लगता है कि सावधान कवि है बिल्कुल। ये ये जो भावना है तुलसी की, ये अद्भुत है। इसलिए उनकी कविता में आशावाद का संचार होता है, निराशा कहीं नहीं है। Vinay Patrika हमें भक्ति की ओर ले चलती है और ये बताती है कि यही भक्ति है जो समस्त पापों से, समस्त अपराधों से, समस्त दोषों से मुक्त करा सकती है। लेकिन समर्पण भाव चाहिए और आशा का भाव मन में लेकर हमें आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि निराश अगर हो गए तो फिर हम जीवन के लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। इसलिए वो मनुष्य और मनुष्यता में वो अटूट विश्वास रखते हैं। इसीलिए वो मानव शरीर को परमात्मा की परम कृपा का परिणाम मानते हैं। वो कहते हैं कि ये मनुष्य मानव शरीर बहुत दुर्लभ है, ये सबको नहीं मिलता, और अगर मिला है तो इसका मान सम्मान होना चाहिए, इसकी रक्षा होनी चाहिए, इसका जो सम्मान है, उसके जो मानक हैं, उनका अनुपालन होना चाहिए। इसलिए बड़े भाग मानस तन पावा, सुर दुर्लभ सद ग्रंथन गावा। बड़े बड़े ग्रंथों ने यही बात कही है कि मनुष्य जन्म दुर्लभ जन्म है, बड़े बड़े देवताओं को प्राप्त नहीं होता, जिनको प्राप्त हुआ वो इसका सदुपयोग करें, रचनात्मक उपयोग करें, क्योंकि फिर मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये कहना कठिन है। Vinay Patrika में वे कहते भी हैं, हरि तुम बहुत अनुग्रह कीनो, साधन धाम विबुध दुर्लभ तनु, मोहि कृपा कर दीनो। बहुत ही दुर्लभ शरीर तुमने, मनुष्य शरीर मुझे दिया है, ये तुम्हारी विलक्षण कृपा का ही परिणाम है। ये ये सबको नहीं मिलता। जो जीव जंतु हैं, जो पशु पक्षी हैं, उनका जीवन हम देखते हैं तो मानव मनुष्य का, क्योंकि ईश्वर ने मनुष्य को एक मस्तिष्क दिया है, एक हृदय दिया है, एक आत्मा दी है, हाथ पैर दिए हैं, ये सारी सुविधाएं बाकी जीव जंतुओं में, बाकी जीवों में नहीं है। तो ये दुर्लभ शरीर है, ये उसकी बात भी बार बार तुलसी करते हैं। मानव शरीर के प्रति यह विश्वास अद्भुत है तुलसी के पास, और विनम्रता मूलक भाव के साथ वो उपास्य उपासक का जो संबंध है उसकी स्तुति करते हुए कहते भी हैं, राम सो बड़ो है कौन, मोसो कौन छोटो, राम सो खरो है कौन, मोसो कौन खोटो। मुझसे मुझसे बड़ा खोटा दुनिया में कोई नहीं, और राम से खरा, बड़ा खरा कोई दुनिया में नहीं है। तो बड़े से बड़े खोटे का बड़े से बड़ा खरा आदमी ही कल्याण कर सकता है। इसलिए जो भक्ति है वो राम की ही होनी चाहिए। तो मनुष्य मनुष्य शरीर जो है उसके प्रति भी और राम की भक्ति के प्रति भी, तू दयाल दीन हो तू दानी हो भिखारी, तू दयाल दीन हो तू दानी हो भिखारी, तू देने वाला है और मैं याचक हूं, मैं तो हमेशा हाथ फैलाकर तुझसे मांगता हूं और मांगना चाहता हूं। तो ये जो भावना है तुलसी की, ये वास्तव में अद्भुत है। इस तरह जो Vinay Patrika है वो प्रपत्ति परक भक्ति की विलक्षण रचना है। इस तरह की रचना विश्व साहित्य में हमें कहीं भी किसी अन्य भाषा में, किसी अन्य देश में नहीं मिलती है। तुलसी इस दृष्टि से बहुत विराट, बहुत बड़े कवि हैं। इस बात को, इसी सिलसिले को आगे फिर हम जारी रखेंगे।
इसी के साथ हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. P. C. Tandon साहब का एक बार फिर से। और मित्रों, हम अगले सेशन में भी आगे चर्चा करेंगे Vinay Patrika पर ही, और इन्हीं के माध्यम से हम इस पत्रिका के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे, इसे समझने की कोशिश करेंगे। तब तक आप हमें देख सकते हैं लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से, और साथ ही साथ यूट्यूब पर आपके लिए लेक्चर्स उपलब्ध हैं और इस लेक्चर को भी जल्द आपके लिए अपलोड कर दिया जाएगा। तो आपसे जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। नमस्कार।
नमस्कार।